हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को Nitu ki Laziz Recipe में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे सर्दी के मौसम में बेबी कटहल और आलू की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी, बिल्कुल चिकन मटन के जैसे, उससे भी अच्छा। और उनके साथ हम सर्व करेंगे पूरी या चावल, पराठा, जो भी आप खा सकते हैं। चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम करीब 500 ग्राम कटहल ले लिए हैं। तो ये बेबी कटहल है, इसमें बिल्कुल बीज नहीं है और ये मार्केट में अभी बहुत ज़्यादा मिल भी रहा है। तो आप लोग भी है ना इस तरीके से बनाकर ज़रूर खाइएगा जैसे मैं बना रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम लेंगे आलू। तो यहाँ पे हम करीब 7-8 आलू ले लिए हैं। अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो इनको आप स्किप कर सकते हैं, सिर्फ कटहल भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आलू मिक्स करूँगी, तो आलू कटहल की सब्ज़ी बनाऊँगी। उसके बाद यहाँ पे हम ले लेते हैं कुकर, क्योंकि हम दोनों को बॉयल करेंगे। बॉयल करने से क्या होता है ना, तो ये कटहल में जो थोड़ा सा कसपन होता है ना वो निकल जाता है। इसीलिए कटहल को है ना जब भी बनाइएगा सब्जी तो बॉयल कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हम कटहल आलू डाल दिए हैं। उसके बाद यहाँ पे करीब हम 2 गिलास पानी डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम नमक डाल देते हैं। नमक डालने से क्या होता है ना, जब आप कटहल का सब्जी खाइएगा ना तो नमकीन नमकीन लगेगा, अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद यहाँ पे हम हल्दी डालेंगे। हल्दी डालने से क्या होता है ना, बस कलर आएगा कटहल में, एक प्यारा सा कलर। उसके बाद इनको हम कवर करके और गैस पे हम चढ़ा देते हैं और 3 सीटी लगा लेंगे। तो ये देखिए 3 सीटी लग भी गया है और ये कटहल बहुत अच्छी तरीके से पक भी गया है। देख लीजिए, ज़्यादा भी सीटी नहीं लगाइएगा, नहीं तो ये ज़्यादा पक जाएगा, ओवर कुक हो जाएगा। इसलिए 3 सीटी लगा के ना बंद कर दीजिएगा। उसके बाद इनको हम है ना करीब 10 मिनट के लिए ना फ्राई करेंगे तेल में। तो यहाँ पे हम करीब सरसों का है ना तेल 4 चम्मच डाल दिए थे। उसके बाद यहाँ पे हम कटहल दाल डाल दिए हैं। बस 10 मिनट इनको हम फ्राई करेंगे गोल्डन कलर होने तक। तो ये देखिए हो गया है। अब इनको हम निकाल देते हैं कटहल को। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया ना। ज़्यादा नहीं कीजिएगा, नहीं तो ये काला हो जाएगा। बस 10 मिनट। उसके बाद वही तेल में है ना आलू को भी हम है ना फ्राई कर लेते हैं। तो ये भी हो गया है दोस्तों, इनको भी हम 10 मिनट करीब भूंजे थे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है ना। तो इनको भी हम निकाल देते हैं। अब करीब 4 चम्मच तेल डाले थे सरसों का, 2 तेज़पत्ता, 2 सूखा में 1 चम्मच जीरा और यहाँ पे गरम मसाला है लौंग, इलायची, काली मिर्च, ये सब हम डाल देते हैं। अब चटक गया है। अब उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे करीब सात आठ लंबा लंबा प्याज कटा हुआ। अब इनको भी हम थोड़ी देर के लिए सॉफ्ट कर लेंगे, यानी भूंज लेंगे। उसके बाद मसाला डालेंगे यहाँ पे हम। तो पहले यहाँ पे हम पीसे हैं ये लहसुन, अदरक, काली मिर्च और जीरा का दरदरा पेस्ट है। इनको हम प्याज के साथ थोड़ी देर है ना भूंज लेंगे। उसके बाद ड्राई मसाला डालें, एक चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और अपने अनुसार कम ज़्यादा लाल मिर्च और यहाँ पे है सब्जी मसाला। उसके बाद यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा पानी डाल के हम सबको मिला लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों ये है मगज, इनको हम है ना पीस लेंगे। सब्जी में डालने के बाद है ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आप जब भी ग्रेवी वाली सब्जी बनाए ना, गोभी या परवल हो गया या फिर कटहल, पनीर, तो आप ये मगज है ना ज़रूर पीस कर डाला कीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इनको हम 10 मिनट के लिए भूनने रख देते हैं। तो ये देखिए 10 मिनट हो गया है और बहुत अच्छी तरीके से सब मसाला भुजा गई है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही थी। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं फ्राई किया हुआ कटहल और आलू। उसके बाद यहाँ पे हम नमक डालेंगे और नमक है ना हम जब बॉयल कर रहे थे तो उसमें भी डाले थे और मसाला में भी डाले और अब यहाँ पे भी हम थोड़ा सा डाले हैं मसाला, स्वाद अनुसार नमक आप डालिएगा। तो इनको हम करीब 10 से 12 मिनट तक भूंज लिए हैं ढककर। उसके बाद है ना अब यहाँ पे हम डालेंगे पानी। तो पानी भी ज़्यादा नहीं डालिएगा, इतना पानी रखिएगा कि आप पूरी पराठा चावल सब में आप खा सकें, ज़्यादा भी पानी नहीं डालिएगा सब्जी में। अब इनको हम ढक देते हैं बॉयल आने तक। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे गरम मसाला। उसके बाद काश्मीर ये कस्तूरी मेथी है, इनको हम क्रश करके डाल देते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। या आप यहाँ पे धनिया का पत्ता भी डाल सकते हैं। अब इनको हम ढक देते हैं ताकि इसका फ्लेवर सब्जी में आ जाए। उसके बाद हम यहाँ पे सब्जी को मिला लेते हैं। तो ये देखिए कटहल और आलू की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्जी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। तो अब हम सर्व कर लेते हैं एक बर्तन में। तो ये देखिए दोस्तों बेबी कटहल और आलू की सब्जी बन गई है, कितना बढ़िया लग रहा है ना। अब इनको हम है ना पूड़ी के साथ सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम पूड़ी के साथ कटहल और आलू की सब्जी सर्व किए हैं। आपकी इच्छा, आप जो चीज़ के साथ आप खा सकते हैं, चावल, पूड़ी, पराठा, नान जिसके साथ आप खाना चाहते हैं सब के साथ ये सब्जी है ना बढ़िया लगती है खाने में। तो आप लोग भी है ना एक बार बेबी कटहल की सब्ज़ी बनाकर मेरे तरीके से ज़रूर खाइएगा, जैसे मैं बनाई हूँ बिल्कुल आसान तरीके से। और सर्दी का मौसम है तो एक बार ज़रूर खाइएगा क्योंकि मार्केट में मिल रहा है। तो कैसी लगी दोस्तों आप सबको कटहल आलू की सब्ज़ी? अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे तरीके से बेबी कटहल आलू की सब्ज़ी बनाकर ज़रूर एंजॉय कीजिएगा। फिर मिलती हूँ एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।